अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, Ocean Life Pakistan में खुशामदीद। आज की जो वीडियो है वो हमारी एक नए किस्म के एक न्यू फिल्टर के ऊपर है, जिसे HOB filter यानी Hang On Back Filter कहते हैं। बहुत सारे लोग Hang On Back Filter के बारे में जानते भी हैं ऑलरेडी, और बहुत सारे फिश कीपर जैसे हैं जो इसका नाम पहली मर्तबा सुन रहे हैं। तो आज की वीडियो में हम HOB filter hang on back filter को डिस्कस करने लगे हैं। हम आज की वीडियो में इसकी अनबॉक्सिंग करेंगे और इस फिल्टर का जो है कंप्लीट पोस्टमार्टम भी करेंगे। तो इसमें वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि इसके एडवांटेजेस, डिसएडवांटेजेस क्या क्या हैं, इसकी टाइप्स क्या हैं, ये कौन से एक्वेरियम में यूज होता है और किस तरह काम करता है। तो चले चलते हैं अपनी वीडियो की तरफ। अच्छा फ्रेंड्स, इसकी जो है वो अनबॉक्सिंग हम करने लगे। अच्छा, सबसे पहले मैं आपको इसका नाम बता दूं, ये मरीन ब्लू कंपनी का हमने परचेज किया है। Marine blue hang on back filter लिखा हुआ है, मॉडल नंबर है MB405। अच्छा फ्रेंड्स, आपको एक बात बताएं कि हमारा जो फिश कीपिंग का जो पर्सनल एक्सपीरियंस है 6 से 7 साल का इस हॉबी के अंदर, तो हम जो है हमारा कभी Hang On Back Filter से आज से पहले कभी हमारा वास्ता नहीं पड़ा, कभी पाला नहीं पड़ा। हम ज्यादातर यूज करते रहे sponge filter, internal filter, power head filter, top filter वगैरह ना। तो ये हमने फर्स्ट टाइम परचेज किया है और हमें भी यानी कि अभी इतना आइडिया नहीं है कि ये किस कदर जो है वो यूजफुल है। अच्छा, तो चलते हैं अपनी वीडियो की तरफ। ये जो Hang On Back Filter है, सबसे पहले आपको बताते हैं कि ये किस टाइप्स के एक्वेरियम्स में यूज होता है। फ्रेंड्स, ये HOB filter जो है ये यूज होता है ऐसे फिश एक्वेरियम्स में जहां जो फिशेस जो बहुत तेज बहते हुए पानी में स्विम नहीं कर सकती, जिन फिशेस को स्लो मूविंग वाटर में तैरना पसंद होता है, ऐसी मछलियां जो स्लो मूविंग वाटर के अंदर जो है वो स्विम करती हैं आसानी से, उस तरह की मछलियों के लिए जो है ये Hang On Back Filter सबसे बेस्ट है। और दूसरा जो है, आप इस फिल्टर को, HOB filter को प्लांटेड एक्वेरियम्स में यूज करते हैं, ताकि इसका फायदा ये होता है कि ना तो ये प्लांट्स को खींचता है, प्लांट्स के लीव्स को या प्लांट्स की स्टेम्स को, उनको ये बिल्कुल नहीं खींचता, और ना ही जो छोटे प्लांटेड एक्वेरियम के अंदर जो छोटी मछलियां होती हैं, जो आपकी यानी कि टेट्रास ग्रुप की या दूसरी बार्ब्स ग्रुप की छोटी मछलियां होती हैं, ना ही उन मछलियों को ये अपनी तरफ खींचता है। तो ये जो है इस वजह से जो है प्लांटेड एक्वेरियम्स में यूज होता है। अच्छा फ्रेंड्स, अब हम आपको बताते हैं इसकी टाइप्स के बारे में। ये जो HOB filter hang on back filter जो होता है, ये टू मेजर टाइप्स का है। पहली टाइप इसमें ऐसी है, इसको हम अनबॉक्स भी कर लेते हैं ताकि ज्यादा चीजें क्लियर हो जाएं। मेरीन ब्लू कंपनी का है।
इसकी टाइप्स के बारे में हम आपको बताएंगे। अच्छा फ्रेंड्स, ये है, ये फिल्टर है। अच्छा, अब ये बताएं कि ये जिस कंपनी का हमने सेलेक्ट किया है इसकी बॉडी बहुत जबरदस्त है, बड़े अच्छे प्लास्टिक मटेरियल की बनी हुई है, बड़ा जबरदस्त प्लास्टिक है और काफी यानी कि अच्छा मटेरियल है जो इसका यूज हुआ हुआ है। नॉर्मली हमने मार्केट में काफी सारे HOB filter देखे थे, लेकिन उसकी क्वालिटी जो थी ना, जो मटेरियल की जो क्वालिटी थी वो हमें पसंद नहीं आ रही थी। तो ये मैरीन ब्लू का हमें बहुत अच्छा पसंद आया। ये प्लास्टिक भी काफी शाइनी है, चमकदार से और हार्ड प्लास्टिक है। अच्छा, हम आपको बता रहे थे इसकी टाइप्स के बारे में। अब जो HOB filter होता है वो टू टाइप्स का होता है। उसमें जो पहली टाइप होती है वो ऐसी होती है कि ये आप देख रहे हैं इसका पंप, ठीक है, ये पूरा फिल्टर है और ये इसका पंप है। अब ये वाला जो HOB filter है, ये फ्रंट साइड दिखाता हूं मैं आपको, ये इसकी फ्रंट साइड है, यानी कि ये जो HOB filter है इसमें इस जगह से पानी बहता हुआ एक्वेरियम में, यानी कि पानी साफ होने के बाद इस जगह से बहता हुआ एक्वेरियम में गिर रहा होता है। ये फिल्टर जो होता है ये एक्वेरियम के बाहर शीशे के साथ जो है अटैच होता है, शीशे के साथ हैंग होता है। ये पहली किस्म के अंदर ये होता है कि जो आपका जो पंप है जो कि पानी को खींचता है और फिर वो फिल्टर मीडिया को देता है पानी को साफ करने के लिए, ये पंप जो होता है वो एक्वेरियम के बाहर होता है, यानी कि ये पंप जो है एक्वेरियम से बाहर इस पूरे बॉक्स के साथ अटैच होता है, ये पानी के अंदर नहीं होता। अब इसमें एक डिसएडवांटेज क्या होता है, वो डिसएडवांटेज हम आपको बताने लगे हैं। डिसएडवांटेज ये होता है कि ज़ाहिर है हमारे मुल्क में जो है वो बहुत सारे इलाकों में, बहुत सारे शहरों में बिजली का आना जाना लगा रहता है। तो जब लाइट चली जाती है, जब लाइट जाती है तो इसकी जो ये जो पंप है, ऑब्वियसली लाइट जाने से जो है ये पंप बंद हो जाता है। जब ये पंप बंद हो जाता है तो इसके अंदर जो पानी मौजूद होता है वो पानी जो है वो वापस जो है एक्वेरियम टैंक के अंदर चले जाता है। वो कैसे चले जाता है हम आपको पाइप दिखाते हैं। ये इसकी एक पाइप होती है जो कि बेसिकली इस जगह पे अंदर करके लगती है। लगा के दिखाते हैं हम अपने नाजरीन को। ये एक्सटेंशन पाइप है, इसका निचला हिस्सा जो होता है वो एक्वेरियम के पानी के अंदर होता है और ये पाइप यूं करके इस पंप के साथ अटैच हो जाती है, ठीक है। ये हम अटैच करते हैं इसको यूं करके। अब ये इस तरह से लगा हुआ होता है। ये जो पाइप होती है एक्वेरियम के पानी के अंदर होती है, ये पानी खींच के ये इस बॉक्स में दे रही होती है, ठीक है। होता यह कि जब लाइट चली जाती है, ये पंप हो गया बंद, जो इस पूरे जो है फिल्टर के अंदर जो पानी जमा हुआ होता है वो पानी दोबारा से बैक होता है और बैक होता हुआ इस पाइप के जरिए ना वो एक्वेरियम के अंदर चले जाता है पानी। ये पूरा जो बॉक्स आपको नजर आ रहा है प्लास्टिक का, इसके अंदर हम आपको फिल्टर मीडिया के बारे में भी बताएंगे, इसमें फिल्टर मीडिया भी मौजूद होता है। तो ये जो पूरा बॉक्स होता है इसमें जो पानी जमा हुआ होता है वो इस पाइप के जरिए दोबारा यानी रिवर्स होके एक्वेरियम के अंदर चले जाता है। और होता ये है कि लाइट जाने से पंप बंद हो गया, पानी रिवर्स हो गया, उसके बाद जब लाइट आएगी तो इसके पंप के अंदर जो प्रोपेलर लगा होता है, प्रोपेलर दिखाते हैं हम अपने नाज़रीन को, ये होता है प्रोपेलर। ये आपको हर aquarium pump के अंदर नजर आएगा, इंटरनल फिल्टर में भी होता है, बहुत सारे जो है वो पावर हेड के अंदर भी होता है। ये बहुत सारे जो है aquarium पंप्स में ये प्रोपेलर यूज होता है। अब होता ये कि जब लाइट दोबारा आती है तो ये जो प्रोपेलर होता है इसको बहुत ज्यादा टाइम दरकार होता है पानी को खींचने में, यानी कि लाइट आने से ये स्टार्ट तो हो जाता है, ये चलना तो शुरू हो जाता है, लेकिन ये जो पंप होता है वो पानी को दोबारा खींच नहीं पा रहा होता है। खास तौर पे उस वक्त अगर आपके एक्वेरियम में पानी का लेवल लो हो, जब पानी का लेवल लो हो तो ये पंप बहुत जोर लगाता है पानी को दोबारा खींचने के लिए, सक करने के लिए। प्रोपेलर भी स्टार्ट हो जाता है, ये सक करने के लिए बहुत ज्यादा जोर लगा रहा होता है, लेकिन पानी जो है वो पंप तक नहीं पहुंच पा रहा होता है। उसकी रीजन ये होती है कि अगर एक दफा बिजली डिस्कनेक्ट हो जाए आपके एरिया में या आपके घर में, तो फिर ये जो है इसको पानी खींचने में बहुत ज्यादा टाइम लगता है। और अक्सर औकात ये होता है कि ये जो पंप लगा हुआ है ये मुस्तकिल खाली चल चल के, क्योंकि ये अगर पानी में चलता रहेगा तो इसकी लाइफ लंबी रहेगी, ये यानी कि काम करेगा। अगर ये बगैर पानी के चलता रहेगा तो ये चल चल के जल जाता है। ये जो होते हैं ना, इनको पानी की जरूरत होती है, विदाउट पानी ये गर्म होके इसकी मोटर जल जाती है। तो ये प्रोपेलर तो घूमना शुरू हो जाएगा, लेकिन पंप पानी को जो है इस पाइप के जरिए नहीं खींच पा रहा होगा, जिसकी वजह से पंप जो है वो चल चल के वो सड़ जाएगा, जल जाएगा। तो इस वजह से ये ऐसी जगहों पे इतने ज्यादा कामयाब नहीं है जहां बिजली जो है वो उसका बहुत ज्यादा आना जाना लगा रहता है, क्योंकि इसमें ये पंप जो है ये बाहर होता है। तो अगर तो आपके घर में या जहां आपने एक्वेरियम रखा हुआ है उधर यूपीएस की सहूलत मौजूद है, और अगर आपने यूपीएस के साथ ये कनेक्ट किया हुआ है HOB filter, तो फिर तो प्रॉब्लम ही कोई नहीं है, फिर तो ये है कि ये कंटिन्यूअसली अपना वर्क करता रहेगा। लेकिन जहां जो है वो यूपीएस नहीं है और बिजली चली गई, उधर इसके अंदर जो है वो प्रॉब्लम आ जाती है। अब दूसरा जो इसका है, जो दूसरा HOB filter होता है उसकी बात कर लेते हैं।
दूसरा जो HOB filter होता है उसमें ये जो आप मोटर देख रहे हैं, ये जो मोटर है, ये जो पंप है, वो एक्वेरियम के पानी के अंदर होता है। वो कंप्लीटली सबमर्ज्ड होता है, कंप्लीटली सबमर्सिबल होता है, यानी कि वो पानी के अंदर रहता है और जो है वो पानी के अंदर रहकर ही काम करता है। उसमें जो होता है उसमें कोई खतरे वाली बात नहीं होती पंप के जलने की, क्योंकि वो पानी के अंदर होता है और वो जो है उसमें अगर पावर जो है वो कट ऑफ हो जाती है, बिजली चली जाती है, तो उसके अंदर चूंकि वो पानी के अंदर है, जब बिजली दोबारा आएगी, लाइट आएगी दोबारा, तो वो पानी को बहुत आसानी से जो है वो खींचेगा, बहुत आसानी से पानी को खींच लेता है और वो फिर अपना काम जो है वो करना स्टार्ट कर देता है। तो ये टू टाइप्स के जो है वो HOB filter होते हैं। एक में जो पंप होता है वो पानी के अंदर रहता है, हर वक्त पानी के अंदर मौजूद होता है। दूसरे में जो होता है वो फिल्टर बॉक्स के साथ बाहर की तरफ पंप होता है। तो इसके फायदा और नुकसान भी हमने आपको बता दिया। तो हम ये रिकमेंड करते हैं कि जिन लोगों ने जो है वो HOB filter लेने का इरादा है वो कोशिश ये करें कि वो वाला HOB filter ले लें जिसमें जो पंप है वो पानी के अंदर जो है वो रहता है, ताकि यह है कि वो लाइट आने पे भी वो बड़ी आसानी से जो है खुद ब खुद स्टार्ट हो जाता है और इस पाइप के थ्रू वो फौरन पानी जो है वो इस पूरे बॉक्स में सप्लाई कर देता है और काम जो है वो स्टार्ट हो जाता है। अच्छा, अब इसमें हम अगली बात करते हैं कि फ्रेंड्स इसके हम आपको एक दो पॉइंट्स बता दें कि ये जो है बिल्कुल भी इसका वो कोई शोर नहीं होता। जिस तरह एयर पंप्स होते हैं एक्वेरियम के साथ, आपने ऑक्सीजन के लिए एयर पंप लगाए हुए, एयर पंप जो होते हैं उनकी आवाज बहुत ज्यादा होती है। बहुत सारे लोग जो है एयर पंप्स जब चल रहे होते हैं तो उसकी आवाज से बहुत ज्यादा लोग डिस्टर्ब रहते हैं। तो इसमें जो है किसी किस्म की इसके पंप की कोई आवाज नहीं होती, ठीक है, ये साइलेंट होता है, क्वाइट होता है और पानी भी इसमें बड़ा आराम से, जिस तरह आप आबशारों से पानी बहता है उस तरह से इसमें से पानी बह रहा होता है। अब होता फ्रेंड ये है कि इसमें ये कार्ट्रिज हम आपको दिखाने लगे, ये देखें, ये इसको हम अलग करते हैं। एक्चुअली हम भी इसको जो है पहली मर्तबा वेरी फर्स्ट टाइम इसको यूज कर रहे हैं, तो थोड़ी सी दुश्वारी जो है हमें भी आ रही है। हमने वो पाइप अलग कर ली जो कि एक्वेरियम के अंदर लगती है। अच्छा, अब ये है कार्ट्रिज। ये जो कार्ट्रिज है ना फ्रेंड्स, इसके अंदर अब ये कार्ट्रिज के अंदर दो मुख्तलिफ चीजें मौजूद होती हैं। एक तो इसमें स्पंज होता है जो आपका पॉलिस्टर का स्पंज होता है, ठीक है ना, एक पॉलिस्टर का स्पंज है, ये व्हाइट कलर का आपको नजर भी आ रहा है, ठीक है। और दूसरा इसमें जो है ना वो फिल्ट्रेशन मीडिया भी मौजूद होता है, यानी कि इसमें वो जो कार्बन होता है वो भी जो है वो मौजूद होता है इसके अंदर ना। तो ये यानी कि जो है कार्बन भी इसके अंदर होता है और ये पॉलिस्टर वाला स्पंज भी होता है। तो ये पानी को बहुत अच्छे तरीके से रिफाइन करता है, बहुत ही बेहतरीन तरीके से पानी की ये सफाई करता है। इसमें फ्रेंड्स जो कार्ट्रिजेस होती है ना, ये कार्ट्रिज आपकी जो है ना, ये एक, ये देखें मैं आपको बता दूं, 1, 2 और 3, ये तीन पोर्शन है इसके अंदर अलग अलग। ये तीनों, इसको आप कार्ट्रिज भी कह सकते हैं, पोर्शन भी कह सकते हैं। इन तीनों के अंदर जो है वो आपका स्पंज भी है और इनके अंदर आपका जो है फिल्टर मीडिया जो एक्टिवेटेड कार्बन है वो भी डाला हुआ है। तो ये तीनों कार्ट्रिज आप अलग अलग करके इनके जो ये जो बॉक्सेस बने हुए हैं, ठीक है, ये जो बॉक्सेस बने हुए हैं इनको आप खोल के तो आप जो है इसके स्पंज की और इसके जो फिल्टर मीडिया है उसकी जो है आप सफाई कर सकते हैं। सफाई जो है याद रहे, जब भी ये आपने, एक तो ये कि आपने ये जब यूज करना शुरू करना है तो आफ्टर 30 डेज जो है आप अपने जो है पूरे जो है वो HOB filter को खोल के पूरे HOB filter की आप एक महीने के बाद जो है आप सफाई करें। उसमें इसकी ये कार्ट्रिज जो है तीनों पोर्शन अलग अलग कर लें, अंदर से स्पंज की सफाई करें, जो फिल्टर मीडिया है उसकी सफाई करें। सफाई करने में इस चीज का आपने ख्याल रखना है कि जो आपका एक्वेरियम का जो पानी होगा, जो एक्वेरियम का पानी होगा जिसमें बेनिफिशियल बैक्टीरिया ऑलरेडी बना हुआ होगा, आपने उसी पानी से इसके तमाम पार्ट्स को धोना है। यानी कि एक्वेरियम के पानी से आपने इसके स्पंज को भी वॉश करना है और इसके आपने फिल्टर मीडिया को भी वॉश करना है। और इसमें अगर आपने इस बॉक्स के अंदर अगर आपने कोई और मीडिया डाला हुआ है, आपने सीकेम कंपनी के मैट्रिक्स डाले हुए, सीकेम मैट्रिक्स डाले हुए, या आपने बायो रिंग्स डाले हुए इसके अंदर, तो उनको भी आपने तमाम जो आपका बायोलॉजिकल और फिल्ट्रेशन मीडिया है उसको अपने एक्वेरियम के पुराने पानी से ही धोना है, ताकि उसमें से जो है बेनिफिशियल बैक्टीरिया जो है वो जाया ना हो जाए। अगर आप फ्रेश पानी से ये सारा धोएंगे तो उसमें आपका बेनिफिशियल बैक्टीरिया जो है वो सारा वॉश आउट हो जाएगा, सारा डेड हो जाएगा, खत्म हो जाएगा। तो इसलिए अच्छा फ्रेंड्स, उसमें ये हमने आपको दिखाई ये जो पाइप है, अब ये थोड़ा सा हम आपको ये दोबारा असेंबल करके दिखा देते हैं। अच्छा, इसकी ये हम बात कर रहे थे कि इसके बारे में हम आपको बता रहे थे कि ये प्रोपेलर जो है ना, ये इसके अंदर भी मौजूद है, इसके अंदर भी मौजूद है, ठीक है। ये इसका काम ये होता है कि ये इसमें मैग्नेट होता है, जब इसको इलेक्ट्रिसिटी मिलती है, करंट मिलती है, तो ये मैग्नेट जो है वो करंट मिलने की वजह से ये गोल गोल घूमना शुरू हो जाता है, ठीक है। 30 दिनों के बाद आपने जब इसकी सफाई करनी है तो आप जब इसको खोलेंगे पूरे आप इसको जो आप इसको ओपन करेंगे तो आप ये देखेंगे कि इसको ये जो होगा ये सारा इस पे गंद जमा होगा, गंदगी लगी हुई होगी बहुत सारी, ठीक है, चिकनाहट होगी, कालक होगी, बहुत सारी गंदगी होगी। आपने इसको भी जो है वो एक्वेरियम के पुराने पानी से धोना है। उसमें होता यह कि अगर इसके ऊपर बहुत ज्यादा गंदगी लगी रह जाए तो इसको करंट मिलना जो है वो कम हो जाती है। करंट मिलना जब इसको कम हो जाती है, इस मैग्नेट को करंट नहीं मिलेगी तो ये प्रोपेलर जो है वो गोल घूमेगा नहीं, क्योंकि इसके ऊपर बहुत ज्यादा गंदगी जम गई होगी। उस गंदगी की वजह से इसको प्रॉपर करंट नहीं मिल रहा होगा। आपने इसको पुराने एक्वेरियम के पानी से इसको सारे को अच्छी तरह से धो लेना है। धोने के बाद जब आप इसको फिट करेंगे तो ये आपका ना, जब आप इसको फिंगर के साथ इसको यूं यूं घुमाएंगे तो ये आपका बिल्कुल फ्रीली मूव करना चाहिए। एक फिंगर के साथ आप इसको यूं घुमाएंगे तो ये बिल्कुल फ्रीली मूव करेगा और ये इसी तरह से मूव करना चाहिए। अगर ये टाइट होगा तो इसका मतलब ये है कि आपका या तो प्रोपेलर जो है वो सही तरह से आपने पंप के अंदर लगाया नहीं है, या फिर जो है वो प्रोपेलर में कहीं ना कहीं गंद और वेस्ट मटेरियल लगा रह गया है, जिसकी वजह से प्रोपेलर जो है वो फ्रीली मूव नहीं कर रहा पंप के अंदर। तो इसके बारे में हमने आपको बताया, ये कार्ट्रिज के बारे में बताया हमने आपको, ठीक है। ये देखें, ये हम आपको दिखा देते हैं। ये अगर आपको नजर आ रहा हो तो ये इसके अंदर वही प्रोपेलर जो है, वही प्रोपेलर लगा हुआ है जो कि हम आपको ऑलरेडी दिखा चुके हैं। तो अच्छा, इसके कुछ और पार्ट्स दिखा देते हैं आपको। उसमें हमारे पास फ्रेंड्स ये इसके कुछ पार्ट्स होते हैं जो कि हम आपको जो है वो जोड़ के भी दिखा देते हैं। ये इसको देखें, इस तरह से हम लगाएंगे इसको। अच्छा, ये जो पाइप होती है, ये चूंकि एक्वेरियम के पानी के अंदर होती है, अगर आपके एक्वेरियम के पानी का लेवल लो है तो आप इसको एक्सटेंड भी कर सकते हैं। ये नीचे से लंबी भी हो जाती है, मजीद ये इसमें गुंजाइश होती है इसको लंबा करने की। तो ये आपने इसको एडजस्ट किया, इसमें एडजस्ट करने के बाद आप जो है इसमें देखें कि अच्छा, इसके अंदर ये जो दो ब्लैक कलर के आपको नजर आ रहे हैं, ये होता ही है कि अगर ये इस पूरे बॉक्स को आप एक्वेरियम के जो ग्लास होता है उससे फासले पे रखना चाहें, आप ये चाहते हैं कि जी ये बॉक्स जो है एक्वेरियम के शीशे के साथ टच ना हो, तो ये नीचे जो है आप इसमें ये इस तरह करके मैं आपको जोड़ के दिखाता हूं, यूं करके आप लगा सकते हैं ये, और इसी तरह से ये दूसरा भी इधर लग जाएगा ये।
ये आपने लगा दिया। अब इसका फायदा ये होगा कि ये जो ब्लैक ब्लैक जो आपको दिखाएं, ये गिलास के और इस बॉक्स के दरमियान जो है वो थोड़ा सा कुछ सेंटीमीटर का जो है वो फासला बरकरार रखेंगे। तो इसके ऊपर ये आप जो है ये इसका होता है ढकना होता है, ये आप ढकना दे दें। तो फ्रेंड्स ये था HOB filter, hang on back filter. ये आप यकीन करें प्लांटेड एक्वेरियम्स के लिए सबसे बेस्ट है। अगर आपका जो एक्वेरियम का साइज है, एक्वेरियम की जो लंबाई है वो 2 फुट है या 2.5 फुट है, तो 2 से 2.5 फुट लंबे एक्वेरियम में ये बहुत अच्छे से वर्क करता है, बहुत अच्छे से काम करता है। अगर आपका प्लांटेड एक्वेरियम 2.5 फुट से ज्यादा बड़ा है तो या तो फिर आपको ये 2 लगाने पड़ेंगे दोनों यानी कि कॉर्नर्स में, या फिर जो है आप एक ये लगा सकते हैं, साथ एक स्पंज फिल्टर लगा सकते हैं, या एक वो जो डी नोजल टाइप फिल्टर जो होता है वो भी प्लांटेड एक्वेरियम में यूज हो सकते हैं, आप वो लगा सकते हैं। तो फ्रेंड्स इंशाल्लाह जब हम इसको यूज करेंगे ना, अभी तो ये बिल्कुल नया है, आपके सामने अनबॉक्सिंग की है, जब हम इसको यूज करेंगे तो ज़ाहिर है इसमें काफी सारा गंद फंस जाएगा, काफी सारा वेस्ट मटेरियल फंस जाएगा। तो फिर हम जो है इसकी सफाई के हवाले से भी एक वीडियो बहुत जल्द बनाएंगे कि जी ये इस तरह से गंदा हो गया है और इसको, इसके पार्ट्स को कैसे डीअसेंबल करके जो है इसको कैसे धोना है, तो उसको हम आपको धो के भी दिखाएंगे और उसको फिर दोबारा असेंबल करके भी दिखाएंगे। तो फ्रेंड्स उम्मीद है आपको हैंग ऑन बैक फिल्टर के ऊपर हमारी आज की वीडियो पसंद आई होगी। इंशाल्लाह फिश और एक्वेरियम से रिलेटेड फिर किसी नए टॉपिक में आपके सामने हाजिर होंगे Ocean Life Pakistan में। तब तक के लिए टेक केयर एंड अल्लाह हाफिज।